So hello friend, welcome to my YouTube channel. तो कैसे आप सब? तो फ्रेंड आज के वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ intercooler के बारे में। आखिर intercooler kya hota hai, किस व्हीकल के अंदर ये प्रेजेंट होता है और अगर intercooler ख़राब हो जाए तो क्या क्या सिम्टम्स हमें देखने को मिलते हैं। तो मेन आज का जो वीडियो है वो डिटेल intercooler के ऊपर होने वाला है। अगर जिसे नहीं पता है आखिर intercooler आपके व्हीकल के अंदर क्या वर्क परफॉर्म करता है और आखिर ये क्या होता है, तो आज का वीडियो उन सब के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, मैं हूँ आपका दोस्त आपका होस्ट अमान। बिना टाइम वेस्ट करके आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब फ्रेंड सबसे पहले बात करते हैं आखिर intercooler होता क्या है, किस व्हीकल के अंदर ये यूज़ किया जाता है। तो फ्रेंड intercooler जो है वो आपके डीजल व्हीकल के अंदर यूज़ किया जाता है या फिर समटाइम्स पेट्रोल व्हीकल के अंदर भी ये यूज़ किया जाता है। मीन्स यहाँ जिस भी व्हीकल के अंदर टर्बो मौजूद है, मीन्स टर्बो लगा हुआ है, उस व्हीकल के अंदर intercooler होता है। वो चाहे पेट्रोल व्हीकल हो या फिर डीजल व्हीकल हो, मैक्सिमम डीजल के अंदर जो है वो टर्बो तो होता ही है, तो intercooler भी उसके अंदर मौजूद होता है। मैक्सिमम मतलब हम कह सकते हैं 90% व्हीकल के अंदर होता है। लेकिन बहुत सी ऐसी व्हीकल है पेट्रोल व्हीकल जिसके अंदर आज के डेट में टर्बो यूज़ किया जाता है, तो उस व्हीकल के अंदर भी intercooler होता है। अब intercooler लगा होता है तो आखिर इसका काम क्या है और ये क्या वर्क परफॉर्म करता है, तो इसके बारे में बताता हूँ। सबसे पहले फ्रेंड्स intercooler आखिर कैसा दिखता है इसके बारे में बात करता हूँ। तो एक इमेज आपको मैं दिखा रहा हूँ, ये बिल्कुल रेडिएटर के तरह ही दिखता है। इसके अंदर भी होस पाइप्स होते हैं, इसके अंदर भी कुछ ना कुछ चीज़ फ्लो होती है। जैसे रेडिएटर के अंदर जो है हमारा कूलेंट फ्लो होता है, इसके अंदर से हॉट एयर पास होती है, हॉट एयर फ्लो होती है। अब ये हॉट एयर कहाँ से आ रही है, कहाँ से फ्लो हो रही है, इसके बारे में कंस्ट्रक्शन थोड़ा बता देता हूँ। सो फ्रेंड जो भी व्हीकल के अंदर टर्बो होता है, एग्जॉस्ट की जो हॉट गैसेस निकलती है उससे वो टर्बो रन होता है। मींस जो भी उसका प्रेशर होता है, जो भी टर्बो आपके जो भी व्हीकल के अंदर से एग्जॉस्ट गैसेस निकल रही है उससे टर्बो वर्क करता है। मींस यहाँ ये कोई भी बेल्ट के थ्रू या फिर कोई इंजन से डायरेक्ट ये कनेक्ट नहीं होता है। ये जो भी हॉट गैसेस होती है प्रेशराइज, उससे ही ये वर्क करता है। जो उसके अंदर टर्बो ब्लेड्स होती है वो आपके प्रेशर से घूमती है आपके एग्जॉस्ट के, और जो फ्रेश एयर है वो टर्बो सक करता है। अब जो फ्रेश एयर टर्बो सक करता है, जो खींचता है, उसे वो अंदर ही अंदर टर्बो के अंदर कंप्रेस करता है। अब जो भी एयर कंप्रेस की जाती है उसका टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। अब उसी हाई टेम्परेचर को इंजन में भिजाने के लिए हम डायरेक्टली नहीं भेज सकते। इसका रीज़न ये है, अगर हम डायरेक्टली उतनी हॉट एयर को हम अगर कंबशन चैम्बर में भेज देते तो हो सकता है इनकम्प्लीट कंबशन हो, फ्यूल सही से जले ना और इंजन के अंदर भी वियर एंड टीयर के चांसेस बहुत मैक्सिमम हो जाते हैं। तो ये जो हॉट एयर है इसे हम डायरेक्टली नहीं भेज सकते हैं, इसीलिए टर्बो और कंबशन चैम्बर के बीच intercooler लगाया जाता है। अब intercooler में होता क्या है, जो भी टर्बो की कंप्रेस वाली एयर आ रही है, फ्रेश एयर जो कि जिसका टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा है, उसे intercooler के अंदर से पास किया जाता है। अब जब पास किया जाता है, जब वो लाइक जो इनलेट है उसका, वहाँ से जब वो हॉट एयर आती है और जो आउट एयर है मीन्स जो आउटलेट है उसका, वहाँ से जब निकलती है तो उसका टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा रिड्यूस हो जाता है। इतना टेम्परेचर उसका रिड्यूस हो जाता है कि उस एयर को हम कंबशन चैम्बर में ईजिली भेज सकते हैं without any wear and tear. Means यहाँ वर्क क्या हो रहा है intercooler का कि जो भी हाई टेम्परेचर की एयर है उसे वो उसका जो टेम्परेचर है वो मैं ठंडा तो नहीं कहूँगा, लेकिन बहुत ज़्यादा रिड्यूस कर दे रहा है। इतना रिड्यूस कर दे रहा है कि हम कंबशन चैम्बर में इजीली उसे भेज सकते हैं। मीन्स यहाँ intercooler का वर्क यही है कि हाई टेम्परेचर की जो एयर है उसे रिड्यूस करना, मीन्स लो टेम्परेचर पे लाना। अगर एक व्हीकल के अंदर टर्बो लग जाए तो वो काफ़ी इफेक्टिव अमाउंट में एयर जो है वो सक करता है, कंबशन चैम्बर में भेजता है, जिससे फ्यूल एफिशिएंसी भी बढ़ जाती है, एवरेज भी काफ़ी अच्छा आपकी व्हीकल देती है, साथ साथ परफॉर्मेंस भी आपकी व्हीकल की अच्छी होती है और फ्यूल वेस्टेज भी कम होता है। तो बहुत सारे बेनिफिट है आपके intercooler के और जो व्हीकल के अंदर टर्बो होता है। एक बात ध्यान में रखना, अगर आपका intercooler ख़राब हो जाए तो बहुत से ऐसे सिम्टम्स आपको देखने को मिलते हैं और बहुत सारी प्रॉब्लम्स आपको फेस करना पड़ सकता है। अगर आपको वो भी जानना है आखिर क्या-क्या प्रॉब्लम हो सकती है, क्या-क्या सिम्टम्स दिखते हैं intercooler ख़राब होने के, तो उसके ऊपर ऑलरेडी मैंने एक वीडियो बना लिया हूँ जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी और आई बटन पे भी अभी लिंक आ रही है, तो वहाँ से आप वो वीडियो को चेकआउट ज़रूर कर लेना, आखिर क्या-क्या सिम्टम्स होते हैं, क्या-क्या प्रॉब्लम होती है अगर आपके व्हीकल का intercooler ख़राब हो तो। और ये वीडियो से रिलेटेड आपको कोई भी डाउट है तो आप डेफिनेटली कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मैं जल्द से जल्द आपको जो भी है आंसर वो प्रोवाइड करता हूँ। सो फ्रेंड, आज के लिए इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय।